आज USA और इंडिया के बीच मुकाबला खेला जाएगा, ये मुकाबला काफी ज़्यादा एहम है USA की टीम के लिए, अगर USA की टीम इस मुकाबले को जीच जाती है तो फिर World Cup में क्वालिफाई कर जाएगी Super 8 के लिए, तो USA की टीम काफी ज़्यादा एहम देखना चाहेगी इस जस्प्रीद भुम रहा हैं, इसके अलावा भी कई प्लेयर्स हैं, विराट कोली, रोज शर्मा, जो कि अपने आप में वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं और नमबर वन प्लेयर हैं दुनिया के, तो अगर देखा जाए, तो इन सबी खिलाडियों के आगे खेलना, USA की जितने भी उनको काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं वो, और उसलिए जितने भी प्लेयर्स हैं, वो सभी अपनी अपनी बातें रख रहे हैं इस मुकाबले से पहले जिसमें एरन जोन्स को हमने सुना कि किस तरीके से उन्होंने कहा कि एक्साइटमेंट उनकी भी है, लेकिन अब जो ए और मैदान में एग्रेसिव रहते हैं, तो वो ही सुभाव मेरा भी है, दरसल बात करें तो अली जो हैं वो पाकिस्तान मूल के खिलाडी हैं और USA में खेल रहे हैं और विराट कोली के फैन हैं, विराट कोली को काफी ज्यादा पसंद करते हैं, इसके अलावा उन्होंने कहा क कि मैदान में जब fire situation होती है या फिर ऐसी tense situation होती है तो वहाँ पर मुझे perform करने में मज़ा आता है और इसके अलावा उन्होंने कहा कि आग को आग की तरह से खेलेंगे हम, तो ये कही ना कहीं indicate करता है कि विराट कोली को एक तरीके से आइडल मानते हैं वो और विराट कोली क काफी ज़्यादा पसंद करते हैं वहीं अगर बात करें USA की टीम की तो USA की टीम में इंडियन मूल के खिलाडी हैं कई सारे नित्र वलकर हैं इसके अलावा मुनांक पटेल हैं जो के अंडर 19 खेल चुके हैं कई प्लेयर्स उसमें से इसके अलावा अलग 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 किया है पाकिस्तान को हराया इसके बाद फिर USA की टीम ने आयरलाइन को हराया तो अब देखना होगा किस तरीके से USA की टीम अगला मुकाबला खेलती है लेकिन सबसे इंपोर्टेंट मुकाबला इनका इंडिया की खिलाफ होने वाला है अब देखना होगा USA क्या कमाल करती है स्पोर्ट से जुड़ी तमाम खबरों के लिए वन इंडिया हिंदी के साथ बने रहें